हेलो स्टूडेंट्स, इस वीडियो में आपका बहुत बहुत स्वागत है। इस वीडियो में आज हम इस Digital Clock एप्लीकेशन को बनाना शुरू करेंगे। तो ये जो आप अपने स्क्रीन पे ये Digital Clock एप्लीकेशन देख सकते हो, ये बिल्कुल ही hacker style digital clock है। यहाँ पे आपका जो बैकग्राउंड है वो पूरा का पूरा ब्लैक है और जो भी टेक्स्ट है वो पूरा का पूरा ग्रीन है। जैसा कि आप हैकिंग मूवीज़ में देखते होगे, ठीक उसी तरह का ये Digital Clock एप्लीकेशन है। और आज हम इसी पे वर्क करना स्टार्ट करेंगे। सो आज हम इस Digital Clock एप्लीकेशन को डिज़ाइन करेंगे, हम HTML और CSS के कोड लिखेंगे और नेक्स्ट वीडियो में, सो अगला जो वीडियो होगा उसमें हम इस Digital Clock एप्लीकेशन में जान डालेंगे। हम javascript के कोड लिखेंगे जो कि क्लॉक को अप टू डेट करेगा। तो चलिए हम इस पे वर्क करना अब स्टार्ट करते हैं। तो मैं सबसे पहले अपने डेस्कटॉप पे जाऊंगा और वहाँ पर जाने के बाद मैं यहाँ पे एक फ़ोल्डर बनाऊंगा। तो मैं राइट क्लिक करूँगा और क्लिक करूँगा न्यू फोल्डर पे और इस फोल्डर का मैं नाम दूंगा डिजिटल अंडरस्कोर क्लॉक, ठीक है। और इसके अंदर मैं कुछ फोल्डर्स बनाऊंगा। तो चलिए सबसे पहले हम इसे अपने एडिटर में ओपन कर लेते हैं। अगर आप एटम यूज़ कर रहे हो तो आप इस फोल्डर को एटम में ओपन कर लो। अगर आप सबलाइम टेक्स्ट यूज़ कर रहे हो तो आप सबलाइम टेक्स्ट में ओपन करो। और मैं यूज़ करने वाला हूँ आज विजुअल स्टूडियो कोड। आप देख ही सकते हो कि मैंने विजुअल स्टूडियो कोड इंस्टॉल कर रखा है। सो मैं इस Digital Clock फोल्डर को मैं अपने इस विजुअल स्टूडियो कोड में ओपन करूँगा, ठीक है। तो मैं इसे यहाँ पे ड्रैग करके यहाँ पे ओपन कर लूँगा। अगर आप ड्रैग करके ओपन नहीं कर सकते हो तो आप फाइल पे जाओ और ओपन पे जाओ और वहाँ से कर लो। ये बहुत ही बेसिक वर्क है जो कि आप जानते ही होंगे। तो चलिए अब मैं यहाँ पे इस फोल्डर में यहाँ पे अब मैं कुछ फाइल बनाऊँगा। तो जैसा कि मैंने आपको बताया कि आज हम इस वीडियो में, ये जो पार्ट वन वीडियो है, इसमें हम यहाँ पे HTML और CSS के कोड लिखेंगे। आज हम इसे डिज़ाइन करेंगे। तो उसके लिए हमें सबसे पहले HTML का कोड लिखना होगा। तो मैं एक HTML file बनाऊंगा index.html से, ठीक है। और उसके बाद मैं एक दूसरा फोल्डर बनाऊंगा style.css से। और स्टूडेंट्स, मैं अब एज्यूम करके चलने वाला हूँ कि आपको बेसिक HTML और CSS आता है। तो मैं जो भी HTML और CSS के कोड लिखूंगा मैं उसको बहुत डिटेल में एक्सप्लेन नहीं करूंगा। मैं बस आपको एक थोड़ा सा एक्सप्लेन कर दूंगा कि ये क्या होता है और ये कैसे वर्क कर रहा है। जो भी कुछ स्पेसिफिक कोड होगा वहाँ पे मैं बहुत अच्छे से एक्सप्लेन करूँगा, लेकिन जो बेसिक चीज़ें होती हैं जैसे कि हेड टैग, बॉडी टैग, वो मैं एक्सप्लेन नहीं करने वाला हूँ। ओके, तो चलिए अब मैं यहाँ पे अपना कोड लिखना स्टार्ट करता हूँ। तो आप जानते हो सबसे पहले हमें चाहिए ये डॉक टाइप HTML। उसके बाद हमें चाहिए अपना HTML टैग और मैं इसे क्लोज़ करूँगा और जैसे ही मैं इसका ये क्लोजिंग ब्रैकेट डालूँगा, ये जो विजुअल स्टूडियो कोड है वो मुझे सजेस्ट कर देगा और यहाँ पे मेरा क्लोजिंग टैग आ जाएगा। तो चलिए मैंने यहाँ पे कर दिया एंटर हिट और अब मैं चाहूँगा हेड टैग। तो ये आ गया मेरा हेड टैग और इसके अंदर मुझे चाहिए एक टाइटल और मैं टाइटल को भी यहाँ पे आप क्लोज़ करने वाला हूँ। ये हो गया मेरा टाइटल क्लोज़ और अब मैं इसके बीच में जाऊँगा और डालूँगा digital clock, so D I G I T A L and clock, बिल्कुल ऐसे ही। तो चलिए अब मैं इस कोड को थोड़ा सा एक्सप्लेन कर देता हूँ। तो स्टूडेंट्स, ये हमारा HTML कोड है। यहाँ पे हम बोल रहे हैं कि हम HTML5 को यूज़ करेंगे और ये बेसिक HTML का स्ट्रक्चर है, ठीक है। आप ये चीज़ जानते ही होंगे। ये हो गया हमारा हेड टैग और हेड के अंदर में हम जो भी हमारा जो मेटा इन्फॉर्मेशन होता है, जो भी टाइटल होता है, वो सब हम डालते हैं, हम अपने फाइल्स को लिंक करते हैं। तो ये बिल्कुल हमारा वही है। और ये जो बॉडी टाइप जो अब मैं बनाऊँगा, ये भी आप जानते ही होंगे, आप बेसिक HTML तो जानते हो तभी आप यहाँ पे हो। तो इसके अंदर हम जो भी लिखेंगे, इसके अंदर हम जो भी कोडिंग करेंगे वो हमारा स्क्रीन पे प्रेजेंट होगा, ठीक है। तो चलिए मैं इसे यहाँ पे कुछ टेक्स्ट डाल देता हूँ। तो मैं यहाँ पे डाल देता हूँ हाई और अब मैं क्या करूँगा, मैं इस Digital Clock फोल्डर को ओपन करूँगा और इस index dot H T M L file को, ठीक है, ये जो index dot H T M L file है, मैं इसे क्रोम में ओपन करने वाला हूँ। तो मैंने किया ओपन विथ और मैंने किया क्रोम, ओके। और आप यहाँ पे देख सकते हो कि हमारा फाइल बिल्कुल ही वर्क कर रहा है। लेकिन हमें केवल हाई नहीं चाहिए, हमें कुछ ऐसा डिज़ाइन करना है, हमें ब्लैक बैकग्राउंड चाहिए और हमें ये टेक्स्ट चाहिए, कुछ डमी टेक्स्ट हमें वहाँ पे चाहिए होगा, ओके। तो उसके लिए अब हमें क्या करना होगा, मैं सबसे पहले यहाँ बैक जाऊँगा और यहाँ पे मैं इस टेक्स्ट को डिलीट कर दूँगा। और अब मैं यहाँ पे क्या करूँगा, मैं एक डिवीज़न बनाऊँगा और उस डिवीज़न का जो क्लास होगा, ठीक है, उस डिवीज़न को मैं क्लास असाइन करूँगा और उस क्लास का मैं नाम दूँगा क्लॉक। एंड आप जानते ही होंगे डिवीज़न क्या होता है। सो ये बन गया मेरा डिवीज़न और मैं यहाँ पे दे दूँगा क्लास, जिससे कि मैं बाद में यहाँ पे अपने CSS में इसे डिज़ाइन कर सकूँ, इसे अच्छा बना सकूँ। तो ये दे दिया मैंने यहाँ पे क्लॉक। और अब इस डिवीज़न के अंदर मैं यहाँ पे कुछ स्पैन टैग बनाऊँगा, ठीक है। तो ये स्पैन टैग हमारा होगा आवर और मिनट और सेकेंड, जो कि आप यहाँ पे जो देख रहे हो ये जो आवर है, तो ये जो आवर होगा ये हमारा यहाँ पे एक स्पैन टैग होगा जिसकी आईडी मैं बनाऊंगा यहाँ पे आवर। तो मैंने सबसे पहले यहाँ पे बना दी स्पैन और उसकी आईडी मैंने दे दी आवर। तो ये जो आवर आईडी वाला जो स्पैन टैग होगा वो इस आवर को, ये जो 20 दिखा रहा है जो कि होता है एक्चुअली एट पी एम, तो ये उसको डिस्प्ले करेगा, ओके। और ये जो मिनट वाला जहाँ पे 35 आ रहा है या 35 आ रहा है, उसे क्या करेगा, यहाँ पे मैं एक अब मिनट वाला टैग बनाऊंगा। तो मैं फिर से एक स्पैन बना लेता हूँ। स्पैन यहाँ पे मुझे सजेशन आ रहा है, लेकिन मैं आपके लिए कोड टाइप करने वाला हूँ। तो यहाँ पे मैंने डाल दिया मिनट और अब मैं इसे क्लोज़ करूँगा और मेरा स्पैन यहाँ पे आ जाएगा। तो ये हो गया हमारा आवर। ये आवर हमारा इसे डिस्प्ले करेगा और ये मिनट वाला जो स्पैन का जो आईडी है वो इसे डिस्प्ले करेगा और सेकेंड वाला इसे डिस्प्ले करेगा। पर हमने तो अभी सेकेंड वाला बनाया ही नहीं है। वेल कोई बात नहीं, अब मैं तुरंत इसे बना लेता हूँ। तो मैं पहले यहाँ पे आऊँगा और मैं एक तीसरा स्पैन बनाऊँगा जो कि मेरे सेकेंड को स्टोर करेगा। तो मैंने यहाँ पे डाल दिया सेकेंड और मैंने इसे क्लोज़ किया और यहाँ पे आ गया हमारा स्पैन। तो चलिए अब मैं इसे सेव करता हूँ और मैं इसे अब यहाँ पे रिफ्रेश करूँगा इस वाले को। और आप देखोगे यहाँ पे तो कुछ भी नहीं आ रहा है। वेल ऐसा इसलिए है कि हमने यहाँ पे अभी तक कोई डमी वैल्यू नहीं डाला है। तो चलिए अब हम यहाँ पे डमी वैल्यू डाल देते हैं। तो मैं यहाँ पे डालूँगा ज़ीरो नाइन और उसके बाद मैं कॉलम डाल दूँगा, ओके। और यहाँ पे भी मैं डाल दूँगा nine A M and eleven minute. So ये हो गया एलेवन और इस सेकेंड में मैं कुछ वैल्यूज़ डाल दूँगा। तो चलिए मैं डाल देता हूँ थर्टी सेकेंड, बिल्कुल ऐसे ही। और अब इस प्रोग्राम को मैं सेव करूँगा और मैं इसे अब यहाँ पे रिफ्रेश करूँगा इस वाले को। और आप देखोगे ये हमारा यहाँ पे कुछ डमी वैल्यू आ गया है। लेकिन यहाँ पे तो कुछ बैकग्राउंड कलर चेंज नहीं हुआ है, ना ही यहाँ पे टेक्स्ट का कलर चेंज हुआ है, ना ही टेक्स्ट कुछ अच्छा दिख रहा है। वेल वो तो अब CSS का पार्ट है और अब हम उसे करने वाले हैं। तो चलिए इससे पहले कि मैं CSS पे बढ़ूँ, मैं आपको ये कोड थोड़ा सा बेसिक समझा देता हूँ। तो मैं यहाँ पे एक डिवीज़न बना रहा हूँ और उस डिवीज़न का जो क्लास है उसका नेम है क्लॉक। और यहाँ पे मैं तीन स्पैन आईडी बना रहा हूँ और ये तीनों स्पैन आईडी, ये जो आवर है, मिनट है और यहाँ सेकंड है, ये तीनों आवर हैंड को डिस्प्ले करेगा, एक मिनट वाला मिनट हैंड को डिस्प्ले करेगा और सेकंड वाला सेकंड हैंड को डिस्प्ले करेगा। हम Javascript में इसी आईडी से इसे एक्सेस करेंगे, गेट एलिमेंट बाय आईडी से, और अपने कोड को, अपने Digital Clock को हर सेकेंड अप टू डेट करेंगे, हर सेकेंड वहाँ पे वैल्यूज़ चेंज करेंगे। तो चलिए अब हम जाते हैं अपने CSS पार्ट पे और CSS तो बहुत ही मज़ेदार होने वाला है। ये अब हम सबसे पहले यहाँ पे करेंगे। हमारा सबसे पहला काम क्या होना चाहिए अब देख के बताओ। हमारा सबसे पहला काम होगा कि ये जो बैकग्राउंड कलर है, ये जो ब्लैक ब्लैक आ रहा है बिल्कुल हैकर जैसा, तो हमें वो ब्लैक बैकग्राउंड चाहिए, ओके। तो उसके लिए हमें इस बॉडी को एक्सेस करना होगा और बॉडी में हमें बैकग्राउंड कलर को चेंज करना होगा। तो ये रहा मेरा बैकग्राउंड डैश कलर और यहाँ पे हम कोई भी कलर चूज़ कर सकते हैं। तो मैं ये ब्लैक चूज़ करने वाला हूँ। अगर आपको ये ऑप्शन नहीं आ रहा है कोई बात नहीं है, आप ये हैशटैग का सिंबल ले आओ और छः बार ज़ीरो दबाओ। ये जो छः ज़ीरो है ये आपका ब्लैक होता है। तो ये हो गया मेरा छः ज़ीरो। अब मैं इसे सेव करूँगा और अब मैं जाके चेक करूँगा कि यहाँ पे वो कुछ आया कि नहीं। और यहाँ पे आप देखोगे कि यहाँ पे तो कुछ भी नहीं आया, ये तो बिल्कुल भी चेंज नहीं हो रहा। तो आखिर हमने गलती कहाँ की? वेल, अगर हम यहाँ पे जाके देखेंगे अपने HTML कोड में तो आप देखोगे कि हमने केवल HTML का कोड लिखा है और हमने यहाँ पे सिर्फ थोड़ा सा CSS का कोड लिखा है, लेकिन हमने कहीं पर भी इस CSS को HTML से लिंक नहीं किया है। तो अब हमें क्या करना होगा कि हमें इसे लिंक करना होगा। तो जैसा कि मैंने आपको बताया था कि यहाँ पे हम लिंक करते हैं हेड में, या फिर हम अपने हेड में मेटा इन्फॉर्मेशन देते हैं, जैसे टाइटल हो गया, या फिर किसी भी दूसरे Javascript के या CSS के फाइल को लिंक करना होता है तो वो भी हम हेड में करते हैं। तो चलिए अब हम यहाँ पे इसे लिंक करते हैं। तो मैं इस लिंक टैग का यूज़ करूँगा और लिंक के बाद मैं इस रिलेशन में डालूँगा कि मुझे एक स्टाइल शीट चाहिए। तो मैंने यहाँ पे डाल दिया इक्वल टू और यहाँ पे मुझे सजेशन आ गया है, तो मैं यहाँ पे एंटर करने वाला हूँ। तो अगर आपको सजेशन नहीं आ रहा है तो कोई बात नहीं, आप बिल्कुल टाइप आउट कर लो, जो कोई ज़्यादा बड़ा कोड नहीं है। लिंक और उसका रिलेशन होगा लिंक का कि हम यहाँ पे बताने वाले हैं इस सिस्टम को, इस ब्राउज़र को कि मैं जो फाइल लिंक करने वाला हूँ वो एक स्टाइल शीट है, वो एक CSS की फ़ाइल है, उससे हम डिज़ाइन करने वाले हैं। तो ये रिलेशन का मतलब यहाँ पे वही है। और इस एच रेफ में हम अपने फाइल का नाम देंगे। तो आप देखो यहाँ पे कि ये जो Digital Clock फोल्डर है इसके अंदर हमारा CSS फाइल मैंने सबसे पहले ही इस वीडियो में बना लिया था। तो अब हम क्या करेंगे, हम यहाँ पे उसी फाइल का नाम देंगे। सो ये आ गया स्टाइल डॉट CSS। अगर आपके फाइल का नाम, अगर इस CSS फाइल का नाम कुछ और है, जैसे कि माई स्टाइल है या फिर योर स्टाइल है या फिर कुछ भी है, तो आप यहाँ पे स्टाइल डॉट CSS के जगह पे अपने CSS के फाइल का नाम दो। ओके, तो चलिए अब एंड में मैं जाता हूँ और इसे मैं क्लोज़ कर देता हूँ और अब मैं इसे सेव करूँगा और अब हमारा ये जो CSS का जो कोड है वो बिल्कुल रन करना चाहिए। तो चलिए मैं इसे रिफ़्रेश करता हूँ और आप देख सकते हो कि हमारा कोड वर्क कर रहा है। लेकिन अब हमारा हमारा जो यहाँ पे टेक्स्ट था पहले वो तो ब्लैक कलर का था और अब बैकग्राउंड भी ब्लैक हो गया, तो वो पूरा का पूरा ख़त्म हो गया है। वेल, कोई बात नहीं, अभी हम उसे भी फिक्स कर लेते हैं। तो मैं यहाँ पे जाऊँगा बॉडी में और मैं सभी टेक्स्ट के कलर को चेंज करूँगा। सो मैं यहाँ पे इस कलर प्रॉपर्टी को एक्सेस करूँगा और यहाँ पे मैं जो ग्रीन कलर यूज़ करने वाला हूँ उसका मैं कोड यहाँ पे पहले से लिख के रखा हूँ। अगर आपको कोई और कलर यूज़ करना है देन आप यूज़ कर सकते हो, बट मैं एक स्पेसिफिक ग्रीन कलर जो मुझे बहुत अच्छा लग रहा है वो मैं यूज़ करूँगा। तो मैं उसका कोड यहाँ पे डाल रहा हूँ और वो कोड है सेवन वन एफ फाइव और है वन एंड बी। ओके, और उसके बाद आप जानते ही होंगे CSS है तो हमें यहाँ पे सेमी कॉलम डालना होगा। तो चलिए मैं इसे सेव करता हूँ और अब हम अपने इस क्रोम को फिर से ओपन करेंगे और हम इसे रिफ़्रेश करेंगे और आप देख सकते हो कि हमारा टेक्स्ट ग्रीन हो गया है। लेकिन ये तो कुछ भी नहीं लग रहा है जैसा हम, मैंने आपको स्टार्टिंग में बताया था। वेल, अभी और भी बहुत सारा काम बाकी है, अभी डिज़ाइनिंग तो बस शुरू हुई है। तो चलिए हम सबसे पहले अब अपने कोड में जाते हैं और हम HTML की फ़ाइल को देखते हैं। तो यहाँ पे आप देख सकते हो कि मैंने यहाँ पे एक डिवीज़न क्रिएट किया था और इस डिवीज़न का क्लास मैंने दिया था क्लॉक। वेल, वो मैंने इसलिए किया था क्योंकि अब मैं इस CSS में जाऊँगा और उस क्लॉक को एक्सेस करूँगा और अपने पूरे के पूरे इस क्लॉक को, पूरे डिवीज़न को अब मैं स्टाइल करूँगा। तो आप जानते ही हो, अगर आपको किसी भी क्लास को स्टाइल करना है तो आप कैसे करोगे, किसी क्लास को एक्सेस करके कैसे स्टाइल करोगे, बहुत सिंपल है, डॉट और उसके बाद उस क्लास का नाम। तो यहाँ पे क्लास का नाम है क्लॉक, तो मैं यहाँ पे डालूँगा डॉट और फिर डालूँगा क्लॉक। मैं इसे थोड़ा थोड़ा एक्सप्लेन कर रहा हूँ क्योंकि आ, मैं समझता हूँ कि आपको ये ज़्यादा डिटेल में नहीं जानना होगा कि आप पहले से ही जानते होगे H T M L C S S, तो मैं बस थोड़ा सा एक्सप्लेन कर रहा हूँ। ओके, तो ये कर लिया हमने क्लॉक को एक्सेस। अब हमें क्या करना है? वेल, सबसे पहले हमें हाइट चाहिए और हाइट हमें क्या और हाइट हमें क्या चाहिए? वेल, हम हाइट को पिक्सल में भी दे सकते हैं, लेकिन मैं चाहता हूँ कि ये जो Digital Clock है, जैसे आप यहाँ पे देख सकते हो, ये पूरे के पूरे स्क्रीन को कवर करें। ठीक है, तो ये जो हमारा डिवीज़न है क्लॉक, वो पूरे के पूरे स्क्रीन पे फैला रहे, तो वो हमें करना होगा। तो हम यहाँ पे हाइट को देंगे हंड्रेड परसेंट, ओके। और उसके बाद हमें क्या है कि अब मैं चाहता हूँ कि पैडिंग इसे कुछ दे दूँ, तो यहाँ पे आप देख सकते हो कि इसे हमने यहाँ पे पैडिंग दी हुई है। ये जो हमारा टेक्स्ट है वो टॉप से थोड़ा सा नीचे है, बहुत नीचे है, थोड़ा नहीं थोड़ा ज़्यादा नीचे है, तो वो पैडिंग भी हमें देना है। तो हमें यहाँ पे पैडिंग टॉप देना होगा। सो पैडिंग टॉप ये रहा, और पैडिंग टॉप मैं देने वाला हूँ 200 पिक्सल। सो 200 पिक्सल, और मुझे यहाँ से ये हैशटैग हटा देना होगा वरना ये कोड ही गलत हो जाएगा। ओके, तो चलिए यहाँ से हट गया ये हैशटैग, और अब मैं इसे एक बार सेव करता हूँ और मैं इसे फिर से रिफ्रेश करके देखता हूँ कि मैंने जो किया है वो काम भी कर रहा है या नहीं। ओके, तो आप देख सकते हो कि ये काम तो कर रहा है, ये 200 पिक्सल नीचे आ गया है, और लेकिन ये क्या है, ये तो अभी भी लेफ़्ट में है। वेल, अब हमें इसे सेंटर अलाइन करना होगा। तो चलिए टेक्स्ट को अब हम अलाइन कर लेते हैं। तो मैंने यहाँ पे डाला टेक्स्ट अलाइन, और ये तो बहुत ही सिंपल है, हमें यहाँ पे सिर्फ सेंटर चाहिए। सो ये आ गया हमारा सेंटर, और अब हमारा टेक्स्ट सेंटर अलाइन भी हो गया होगा। और अब हम क्या करते हैं, अब हम फॉन्ट की साइज़ को इम्प्रूव कर लेते हैं क्योंकि बहुत छोटा है। तो ये हो गया हमारा फॉन्ट साइज़, और फॉन्ट साइज़ आप चाहो तो 60 दे दो या फिर 80 दे दो। चलिए मैं पहले 60 से स्टार्ट करता हूँ। सो 60 पिक्सल मैं इसे सेव करूँगा और मैं जाऊँगा अपने इस क्रोम में और मैं इसे रिफ़्रेश करूँगा, और आप देख सकते हो कि हमारा जो टेक्स्ट साइज़ है थोड़ा बड़ा हो गया है, लेकिन मुझे और बड़ा चाहिए, ये बहुत ज़्यादा छोटा लग रहा है।
तो चलिए मैं यहाँ पे अब 80 डाल के देखता हूँ। मैंने सेव किया इसे और यहाँ पे हम्म ये ये सही है, ये बिल्कुल ठीक है। तो ये हो गया हमारा Digital Clock रेडी। बट अभी भी एक चीज़ बाकी है, अगर आप देखोगे तो यहाँ पे जो फॉन्ट है वो बहुत ही डिफरेंट है और बहुत ही कूल लग रहा है, बहुत अच्छा लग रहा है। लेकिन ये फॉन्ट तो बहुत ही सिंपल लग रहा है और क्लॉक के लिए तो बिल्कुल भी सही नहीं है। तो इसके लिए हम क्या करेंगे कि मैंने एक फ़ॉन्ट पहले से ही सेलेक्ट करके रखा है, मैंने गूगल फ़ॉन्ट पहले से सेलेक्ट कर रखा है। तो मैं सबसे पहले जाऊंगा fonts dot google dot com पे और मैं उस फ़ॉन्ट को सेलेक्ट करूंगा, सर्च करूंगा, सेलेक्ट करूंगा और उसके बाद उसे मैं अपने कोड में यूज़ करूंगा। सो, अगर आपको कोई और फ़ॉन्ट यूज़ करना है या फिर अगर आपको कोई भी फ़ॉन्ट एक्सेस करना है तो आप इस fonts dot google dot com website पे जाओ। यहाँ पे हज़ारों फ़ॉन्ट्स अवेलेबल हैं और सभी बहुत ही बढ़िया फ़ॉन्ट है और सबको आप फ्रीली यूज़ कर सकते हो, बिल्कुल फ्री में। तो आप इस वेबसाइट का यूज़ करो और अपने प्रोजेक्ट्स में, अपने ऐप्स में इसका यूज़ करो। तो मैं जो फ़ॉन्ट यूज़ करूँगा वो है Orbitron. So O R B I T R O N, ये रहा मेरा फ़ॉन्ट। तो यहाँ पे मैंने और भी सर्च किया और ये आ गया। मैं इस पर क्लिक करूँगा और यहाँ पे आप देख सकते हो कि आपको अलग-अलग वेटेज वाला मिल रहा है। तो मैं कौन सा सेलेक्ट करूँ, सेमी बोल्ड कर सकता हूँ या बोल्ड भी कर सकता हूँ, कौन सा बेटर रहेगा? खैर मुझे तो लग रहा है कि सेमी बोल्ड सही रहेगा। तो चलिए मैं इस पर क्लिक करता हूँ, सेलेक्ट दिस स्टाइल, और उसके बाद मुझे यहाँ पे अगर इस फ़ॉन्ट को अटैच करना है अपने प्रोजेक्ट में तो मुझे इस एम्बेड पे जाना होगा। और यहाँ पे मैं दो तरीके से कर सकता हूँ। एक नॉर्मल तरीका होता है कि इस लिंक को लो ले जाऊँ और अपने कोड में पेस्ट कर दूँ, लेकिन CSS में कुछ नए फीचर्स आए हैं और उसका हम यूज़ करने वाले हैं। तो मैं क्या करूँगा, मैं यहाँ पे इस इंपोर्ट को, ये जो इंपोर्ट फीचर है CSS में जो बिल्कुल नया है, मैं उसका यूज़ करूँगा और उसे अपने कोड में पेस्ट करूँगा, इसे कॉपी करके। तो मैंने राइट क्लिक किया और मैंने किया यहाँ पे कॉपी और मैं इसे अपने कोड में पेस्ट करने वाला हूँ। तो चलिए हम जाते हैं अपने विजुअल स्टूडियो कोड में और अब मैं आपको बताऊंगा कि मैं इसे कहाँ पे पेस्ट करूँगा। वेल, आपको जो भी इंपोर्ट स्टेटमेंट है, जैसा कि आप Javascript में करते हो या फिर किसी भी और लैंग्वेज में करते हो, CSS में भी बिल्कुल सेम है। आपको सबसे ऊपर इस टॉप में इसका यूज़ करना होगा। जैसे मैंने यहाँ पे किया तो मैंने इसे कर दिया पेस्ट और अब मैं जाऊँगा फिर से इस क्रोम में और आप यहाँ पे देख सकते हो CSS rules to specify family. Well, आप इसको कॉपी भी कर सकते हो तो मैं इसे कॉपी कर लूँगा और यहाँ पे मैं जाऊँगा और मैं इसे पेस्ट करूँगा। तो अब आप यहाँ पे देख रहे होगे कि मैंने इसे पेस्ट कर दिया है। सो ये जो फ़ॉन्ट फैमिली है, ये फ़ॉन्ट फैमिली को स्पेसिफाई करने में या चेंज करने में हम यूज़ करते हैं। और जो फ़ॉन्ट हमें चाहिए वो हो गया ऑर्बिट्रॉन। अगर आपको ये सब कुछ नहीं लिखना है आप तो आप वैसा भी कर सकते हो। यहाँ पे अगर आप केवल ऑर्बिट्रॉन लिखोगे तो वो भी वर्क करता है, लेकिन मैं इस वे में रहना ज़्यादा बेटर प्रेफर करूँगा। तो मैंने इसे सेव कर दिया और मैं अब जाऊँगा यहाँ और मैं इस Digital Clock पे जाऊँगा जो कि कुछ उतना अच्छा नहीं लग रहा है। तो अब मैं इसे रिफ़्रेश करूँगा और आप देखोगे ये कितना ज़्यादा बदल गया है। और जैसा मैं यहाँ पे दिखा रहा था, जैसा यहाँ पे आपको दिख रहा है, बिल्कुल सेम वैसा ही यहाँ पर भी लग रहा है। तो अब जो हमारा डिज़ाइन है, जो इस वीडियो का जो मेन पर्पस था कि हम HTML और CSS कोड का यूज़ करके अपने प्रोजेक्ट को डिज़ाइन करें, अपने इस ऐप को डिज़ाइन करें, वो अब पूरा का पूरा ख़त्म हो गया है। और इस वीडियो में मैंने एक नई कॉन्सेप्ट को भी इंट्रोड्यूस कर दिया जो कि है आपका ये गूगल फॉन्ट। तो अगर आपको ये गूगल फॉन्ट जब भी यूज़ करना है, जाओ इस वेबसाइट पे, बहुत सारे फॉन्ट्स अवेलेबल हैं, किसी को भी यूज़ करो, बिल्कुल फ्री है। तो स्टूडेंट्स, इससे पहले कि मैं इस वीडियो को एंड करूँ, मैं आपको वो भी दिखा देता हूँ कि वो वर्क करता है कि नहीं। तो ये रहा मेरा ऑर्बिट्रॉन, मैंने इसे सेव किया। मैं फिर से यहाँ पे जाऊँगा इस क्रोम में, मैं इसे रिफ़्रेश करूँगा और आप देखोगे ये वर्क कर रहा है। तो चलिए मैं जा कर के एक बार इसे वापस चेंज कर देता हूँ या रहने ही देता हूँ। हाँ, इसे रहने ही देता हूँ। तो ये था हमारा आज का मोटो और इस वीडियो का पर्पज़। इस वीडियो में हमने इस Digital Clock एप्लीकेशन को डिज़ाइन किया, हमने HTML और CSS कोड लिखा और हमने गूगल फॉन्ट का भी यूज़ किया और उसका यूज़ करके हमने एक सुंदर सा डिज़ाइन तैयार किया है। और जो इसका जो पार्ट टू है, जो कि इसका एंडिंग होगा, उसमें हम javascript के कोड को लिखेंगे और इस क्लॉक को फंक्शनल बनाएंगे, जिससे कि हमारा क्लॉक हर सेकेंड अप टू डेट होगा और जो एक्चुअल डेट को दिखाएगा। तो चलिए इसी के साथ ये वीडियो होता है ख़त्म। अगर आपके पास कोई भी क्वेश्चन है तो नीचे डिस्कशन सेक्शन, कमेंट सेक्शन में आप मुझसे पूछ लो। अगर आपको कुछ मेरे यूट्यूब वीडियोस में इंटरेस्ट है तो आप मेरे यूट्यूब चैनल पे जाओ, उसका भी लिंक आपको कहीं पे मिल जाएगा मेरे प्रोफाइल में, या फिर आप यूट्यूब पे जाओ और Shubham Saurav सर्च करो, वो भी काम करेगा। तो चलिए इसी के साथ ये वीडियो होता है ख़त्म। आप कोडिंग करते रहो, मज़े करते रहो। मैं चलता हूँ, गुड बाय।